सिवान के हुसैनगंज प्रखंड के हथौरा गांव स्थित श्री बांके बिहारी मंदिर परिसर में आज अखबार के ब्यूरो प्रभारी और समाज सेवी अरविंद पांडे के द्वारा छोटे छोटे बच्चों को निःशुल्क शिक्षा और साथ साथ संस्कार देने का अलख जगाया जा रहा है। और अरविंद पांडे के द्वारा चलाए जा रहे बाल संस्कार शाला में दूर दराज से भी बच्चे पहुंच रहे हैं और उनसे शिक्षा के साथ साथ संस्कार ग्रहण कर रहे हैं। आइए आपको ले चलते हैं सिवान के हथौरा स्थित बांके बिहारी मंदिर के पास और दिखाते हैं पूरी रिपोर्ट आपको कि किस तरह से जो पत्रकार और समाज सेवी अरविंद पांडे हैं उनके द्वारा कैसे बाल संस्कार शाला चलाया जा रहा है। एक नजर डालते हैं इस पूरी रिपोर्ट पर। सिवान जिले के हथौरा स्थित श्रीकांत धाम मंदिर पर हम पहुंच चुके हैं और यहां पर समाज सेवी और पत्रकार अरविंद पांडे के द्वारा बाल कार्यशाला का आयोजन कराया जाता रहा है और इसमें सैकड़ों बच्चों को निःशुल्क शिक्षा के साथ साथ संस्कार भी दी जाती है। वैसे तो शिक्षा आजकल व्यवसायीकरण हो चुका है, लेकिन उसकी सच्चाई जानने के लिए जब हम पहुंचे हैं श्रीकांत धाम मंदिर पर तो वो देखने को मिला कि कहीं ना कहीं एक तरफ शहर में शिक्षा व्यवसाय बना हुआ है तो सुदूर ग्रामीण क्षेत्र में अरविंद पांडे शिक्षा की अलख बच्चों के बीच निःशुल्क जगा रहे हैं और शिक्षा के साथ साथ उन बच्चों के अंदर संस्कार भी देने का काम कर रहे हैं। हम आपको वहां पे ले चलेंगे और दिखाएंगे कि जो समाज सेवी और पत्रकार अरविंद पांडे हैं उनके द्वारा छोटे छोटे बच्चों को किस तरह से निःशुल्क शिक्षा के साथ साथ संस्कार दी जा रही है। आप देख सकते हैं अभी हम उस जगह पे पहुंच गए हैं जो श्रीकांत धाम स्थित यहाँ पे बाल कार्यशाला चलाया जा रहा है और आप देखिए कि किस तरह से श्री बांके बिहारी मंदिर के द्वारा बाल संस्कारशाला का आयोजन किया गया है, जो कि जो पत्रकार हैं आज अखबार के ब्यूरो प्रभारी अरविंद पांडे और साथ ही साथ समाज सेवी जो समाज के लिए काफी इन्होंने काम करने का काम किया है। उसी आज के समय में लोगों के पास समय नहीं है, लेकिन उस समय के बीच में से भी कुछ समय निकाल कर वो बच्चों के बीच देते हैं और आपको हम सीधी तस्वीरें दिखा रहे हैं किस तरह से बच्चों को शिक्षा के साथ संस्कार दे रहे हैं। लगभग सैकड़ों की संख्या में ये बच्चे हैं श्रीकांत धाम स्थित, जो आसपास के गांव के लोग, जो बच्चे, जो लोग हैं वो अपने बच्चों को यहाँ पर संस्कार के लिए भेजते हैं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि आजकल विद्यालय में शिक्षा दी जाती है, शिक्षा व्यवसायीकरण हो चुका है, लेकिन कहीं ना कहीं शिक्षा के साथ कई विद्यालयों में संस्कार नहीं मिलते हैं कि बच्चों को कैसे माता-पिता के सामने पेश होना चाहिए, बड़ों के सामने पेश होना चाहिए। ऐसे में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि छोटे-छोटे जो बच्चे हैं उन्हें शिक्षा देने का, आ, शिक्षा के साथ साथ संस्कार देने का काम किया जा रहा है। तो आप देख सकते हैं सीधी तस्वीर आपको कैमरा के सामने हम ATN LIVE पे दिखा रहे हैं कि अरविंद पांडे सामने आप बैठे हैं और मंच से जो सामने जो बैनर लगा हुआ है उसके ठीक आगे बैठे हैं और बच्चों के बीच बताने का काम कर रहे हैं कि आज शिक्षा भी जरूरी है, लेकिन शिक्षा के साथ साथ संस्कार भी जरूरी है। माता पिता के पैर छूने चाहिए, नहा धोवाकर स्नान करके स्कूल पढ़ने जाना चाहिए। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि आज जिस तरह से देखा जा रहा है, चाहे वो बड़े-बड़े स्कूल आए दिन खुल रहे हों और किस तरह से व्यवसाय के रूप में पैसे लिए जाते हैं, व्यवसायीकरण हो चुका है, कई तरह से रीएडमिशन की भी बात होती है, लेकिन उन सब के बावजूद यहाँ पर निःशुल्क शिक्षा दी जाती है और साथ-साथ उन्हें संस्कार भी दिया जाता है। छोटे बच्चे भी हैं, कुछ आप देख सकते हैं, कुछ बड़े क्लास के भी बच्चे इसमें मौजूद हैं। सभी लोग यहाँ पर श्रीकांत धाम स्थित श्री बांके बिहारी मंदिर का जो परिसर है, आम का, हम आपको कैमरामैन से, हम अपने कैमरामैन से कहेंगे दिखाएं कि किस तरह से ये आम का बगीचा है और इस आम के बगीचे के ठीक नीचे, आम के पेड़ के नीचे छांव में यह पढ़ाई चल रही है और पढ़ाई के साथ साथ संस्कार दिए जा रहे हैं। तो बहुत बड़ी बात है कि आज के इस समय में आ, समय नहीं होने के बावजूद भी थोड़ा सा इन बच्चों का के लिए जो समय निकाला जा रहा है, तो कहीं ना कहीं ये बच्चे आने वाले भविष्य में कुछ अलग करेंगे और जो संस्कार है ये जाएंगे लोगों के बीच बताने का काम करेंगे। तो ऐसे को इस तरह के लेकर के जिले में भी अरविंद पांडे की अब चर्चा काफी होने लगी है, क्योंकि जिस तरह से बच्चों के बीच संस्कार देने का वो काम कर रहे हैं, उनसे बात भी होगी। कई बच्चे भी यहाँ पे हैं, कैसे किस तरह से संस्कार दिया जाता है शिक्षा के साथ, वो भी बात होगी और अरविंद पांडे जी से बात होगी। लेकिन आपसे जानना चाहेंगे कि क्या कुछ यहाँ पे होता है।
यहाँ पे हमें संस्कार सिखाया जाता है। संस्कार संस्कार मतलब अच्छी चीज़ों को ग्रहण करना और बुरी चीज़ों को छोड़ना।
जी।
हम सब में गुण अवगुण दोनों होते हैं, लेकिन यहाँ पे संस्कार दिया जाता है कि हम अवगुणों को छोड़े और गुण, ज़्यादा से ज़्यादा गुण की प्राप्ति करें।
जिससे हमारा नाम रोशन हो। हमें
तो ये क्या पैसा लेकर के या फिर निःशुल्क होता है?
ये निःशुल्क होता है।
निःशुल्क होता है। तो और भी देखा जाता है कई विद्यालय में कि शिक्षा जो है, शिक्षा के बारे में आपको पढ़ाया जाता है, लेकिन संस्कार के बारे में नहीं बताया जाता है कि माता पिता के सामने कैसे पेश होना चाहिए, बड़े कोई अभिभावक हों उनके सामने कैसे आपको पेश होना चाहिए। यहाँ पर उससे जुड़े क्या कुछ बताए जाते हैं?
यहाँ पे बताया जाता है कि सुबह उठकर माता पिता गुरु तीनों के पैर छूकर प्रणाम करना और जो भी अगर कोई बड़ा कोई गलत काम कर रहा है तो उसके गलत काम को नहीं सीखते, उसके अच्छे गुणों को सीखना।
जी। अच्छे गुण सीखें। जी जी। आप अपना नाम बताइए।
अमृत राज पांडे।
अमृत राज पांडे, बहुत अच्छी बात इन्होंने कहा कि जो गलत काम करे उसे नहीं सीखना चाहिए और अच्छे कार्यों को सीखना है। किस तरह से इन्होंने सभी बातों को बताया कि स्नान करके पढ़ाई करना है और आदर करना है जो हमारे बड़े हैं। कुछ और भी यहाँ पे बच्चे हैं, इन लोग से बात करेंगे। आप बताइए क्या कहना चाहेंगे, यहाँ पे जो बांके बिहारी मंदिर का जो परिसर है, यहाँ पर बाल संस्कार शाला किया, किया जा रहा है, बच्चे इसमें सैकड़ों की संख्या में है, कैसे आप लोगों को ये जानकारी हुई कि यहाँ पे संस्कार शाला चलाया, बाल संस्कार शाला चलाया जा रहा है?
जी, यहाँ पे बाल संस्कार शाला चलाया जाता है।
जी
बाल संस्कार शाला चलाया जाता है, इसके लिए कोई नहीं शुल्क नहीं है, बिल्कुल निःशुल्क है। यहाँ के लड़कों को यही शिक्षा दी जाती है कि आप लोग आएँ, अनुशासन में रहें और समाज के प्रति हम लोग भावना रखते हैं कि आगे चल के भविष्य में ये लोग बच्चे अच्छे काम करें।
जी। क्या कुछ सीखने को मिलता है इस तरह के संस्कार संस्कार शाला से? क्योंकि देखा जाता है कि अब ये सुदूर ग्रामीण क्षेत्र में आते हैं, ये जो आपको हथौड़ा का बांके बिहारी मंदिर का जो परिसर है, इससे बड़ा बहुत बड़ा बड़ा विद्यालय है सीवान के शहर में, तो आप लोग वहाँ क्यों नहीं जाते हैं, यहाँ ही क्यों आते हैं?
हम लोग यहाँ आते हैं कि शिक्षा के साथ साथ हम लोग संस्कार के भी बारे में सीखते हैं। संस्कार भी यहाँ सिखाया जाता है, बाकी संस्कार और जगह नहीं सिखाया जाता है, सिर्फ शिक्षा सिखाया जाता है। यहाँ शिक्षा और संस्कार दोनों सिखाया जाता है।
जी। तो आपने देखा कि कई बच्चों से बातचीत हुई, उनका साफ तौर पर यह कहना है कि आज के समय में जो विद्यालय है वहाँ पर शिक्षा तो दी जाती है, लेकिन जो संस्कार है वो नहीं दिए जाते हैं, और संस्कार अगर नहीं मिलेगा तो बच्चे जो है अपने से बड़ों का, अपने माता पिते पिता का आदर करना भूल जाएंगे। इसीलिए यहाँ पर बच्चे आते हैं और उन्हें संस्कार देने का काम किया जाता है। और भी कुछ लोगों से बातचीत होगी, लेकिन अब हम अरविंद पांडे जी से बात करेंगे कि आखिर ये जो इनकी सोच है कैसे आई कि इस तरह से इन्होंने यहाँ पर बाल संस्कार शाला लगाने का काम किया। पेशे से अधिवक्ता भी हैं, पत्रकार भी हैं, उसके बावजूद इतने अ, सब कुछ व्यस्तम अपना समय होते हुए भी और समय निकालकर इन बच्चों के बीच आप देते हैं, बहुत बड़ी बात है। क्या कहना चाहेंगे, ये सोच कहाँ से आई आपकी?
देखिए, समाज में आज विभिन्न प्रकार की विकृतियां आ रही हैं। लोग अपने सगे संबंधियों के साथ कितने कुकर्म कर देते हैं। तो मेरे मन में विचार आया कि हम लोग केवल ये कहते हैं कि इसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया, लेकिन वास्तव में समाज के लिए हम कुछ करते नहीं हैं।
शास्त्र बताते हैं कि सुमति कुमति सबके उर रही, नाथ निगम पुराण अस कहीं। प्रत्येक मनुष्य में अच्छे और बुरे विचार होते हैं, लेकिन होता क्या है कि बुरे विचार बुरे विचारों की जब मात्रा अधिक हो जाती है तो मनुष्य बुरा हो जाता है, और जब अच्छे विचार उसके अंदर आ जाते हैं तो मनुष्य अच्छा हो जाता है। सबके हृदय में अच्छे बुरे हैं, लेकिन उसका अनुपात घट बढ़ जाता है तो उससे परेशानी समाज को होती है। तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं इसके लिए कुछ प्रयास किया जाए। 6 सितंबर को 2017 को एक साल ये भी पूरा हो गया, हमने प्रारंभ किया और मुझे अच्छा लगा कि यहाँ के लोगों ने काफ़ी सहयोग किया, अपने बच्चों को भेजते हैं और फिर यहाँ पर हम लोग उनको सबसे प्रारंभिक रूप में पहले प्रार्थना कराते हैं। श्री कृष्ण भगवान के का प्रार्थना है तो भगवान का स्मरण करा देते हैं, तो उनमें अंदर एक भावना उत्पन्न होती है। फिर हम लोग भगवान का ध्यान करके ध्यान उनका केंद्रित कराते हैं, तो उससे क्या होती है कि पढ़ने में एकाग्रता बढ़ जाती है, उसका मन उसमें लगने लगता है। और फिर उसके बाद से हम लोग पीटी कराते हैं, स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी है। और फिर जो अभी पर्व आ रहा है, जो भी पर्व आया तो उसके बारे में बच्चों को बताना कि अभी दुर्गा पूजा आ रहा है तो दुर्गा पूजा के बारे में हम लोगों ने बताया कि कैसे होता है, कैसे शक्ति की पूजा की जाती है। और इस प्रकार फिर हम लोग रोचक कहानियाँ बताते हैं। कहानियों के माध्यम से हम लोग इन बच्चों को बताते हैं कि इससे क्या प्रेरणा आपको मिलती है। और इस प्रकार इस बीच में खाने पीने का भी व्यवस्था रहती है। प्रत्येक दिन अलग-अलग तरह के पकवान बनाए जाते हैं, एक साथ हम लोग बैठते हैं और एक सामाजिक जो समरसता है इसमें स्पष्ट रूप से दिखता है, कोई भेदभाव नहीं। और ये बच्चे जो इसमें के जो सीनियर बच्चे हैं, वही बच्चे खाना बनाते हैं और खाना बनाते हैं, एक साथ बैठते हैं, एक साथ खाते हैं।
जी जी। इसमें सभी कौम के बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं।
सभी कौम के जितने भी यहाँ मैंने मैं समझता हूँ कि विभिन्न जातियाँ हैं, उस सब जाति को लगाते हैं।
जी।
लेकिन इनसे अगर आप पूछिएगा कि आप जाति किस जाति हैं तो ये लोग कहेंगे कि हम संस्कारशाला में पढ़ने आए हैं।
जी।
यहाँ जाति का कोई बंधन नहीं है, कोई यहाँ पर भेदभाव नहीं है, बिल्कुल सब कुछ एक सामान्य, सब लोग एक दूसरे को खाना खिलाते हैं, खाते हैं, चलाते हैं, खाते हैं।
कहाँ कहाँ से बच्चे इसमें पढ़ने के लिए आते हैं?
देखिए, इसमें से कई गांवों के बच्चे आते हैं, मड़कन भी है, हथौड़ा, धनखर, ये सब गांव के बच्चे आते हैं। अब कभी संख्या घट जाती है, कभी बढ़ जाती है। यही।
आपको क्या लग रहा है कि आज जिस तरह से देखा जा रहा है शिक्षा व्यवसायीकरण हो चुका है और वैसे में शिक्षा तो पैसे लेकर के विद्यालय में मिलती है, लेकिन संस्कार नहीं मिल पाता और संस्कार नहीं मिलने की वजह से बच्चों में जो गुण होना चाहिए वो नहीं देखे जाते हैं। तो आपको क्या इस पे क्या कहना है?
देखिए, शिक्षा का व्यवसायीकरण हो गया है। हम वही शिक्षा देते हैं कि जो धनोपार्जन के लिए कामयाब हो।
जी।
वास्तव में होता क्या है कि ये शिक्षा शिक्षित तो हो जाते हैं, लेकिन व्यवहार में संस्कार विहीन हो जाते हैं।
जी।
और जो सोलह संस्कार बताए गए हैं हम लोगों के धार्मिक ग्रंथों में, उसमें कर्मकांड निहित हो जाता है। तो कर्मकांड से हटके और फिर व्यवसायिक शिक्षा से हटके एक अलग प्रकार की प्रकृति है, एक अलग प्रकार का ये सोच है, जो सोच अगर मैं तो समझता हूँ कि इसे प्रत्येक गांव में आयोजित होना चाहिए और इससे बच्चों को जो श्रेष्ठ लोग हैं, क्योंकि महाजने जीन गतः सह पंथा, जो अच्छे लोग जिस मार्ग से जाते हैं वही श्रेष्ठ मार्ग माना गया है। तो अगर बड़े लोग जो हैं, बुजुर्ग लोग हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, वहाँ बच्चों को बैठाएं और बैठा के उनको संस्कार की बातें बताएं। जैसे प्रातःकाल उठ के रघुनाथा, मात पिता गुरु ना वही माथा। प्रभु श्री राम सबसे पहले उठते थे और माता पिता और गुरु को प्रणाम करते थे। हम लोग भी वही करते हैं। स्कूल जो बच्चे जाते हैं वो माता पिता को प्रणाम करके जाते हैं।
तो आपने देखा कि अरविंद पांडे जी जो यहाँ पे समाजसेवी और पत्रकार हैं, उनके द्वारा संस्कार को लेकर बहुत सारे बातों को बताया गया और जिस तरह से आपने देखा कि बच्चों को निःशुल्क यहाँ पर शिक्षा के साथ संस्कार दिया जा रहा है, ऐसे में आज के समय में इस तरह के अरविंद पांडे होने की एक एक व्यक्ति को जरूरत है, ताकि आने वाले समय में शिक्षा तो बच्चों को मिल ही रहा है, लेकिन उसके साथ संस्कार सबसे पहले जरूरत है, क्योंकि अगर संस्कार नहीं रहेगा तो वो माता पिता का आदर नहीं करेंगे, बड़ों का आदर नहीं करेंगे, और फिर जब बड़ों का अगर आदर नहीं होगा तो शिक्षा कोई मायने नहीं रखता। हम कुछ और बच्चियों से भी बात करेंगे कि आखिरकार वो संस्कारशाला में आई हुई हैं तो उनका क्या कहना है, क्या कुछ वो सीख ले रही हैं संस्कारशाला से। तो आप देख सकते हैं कि हम आपको दिखा रहे हैं सिवान के हथौड़ा श्री बांके बिहारी मंदिर से कि किस तरह से संस्कारशाला चलाया जा रहा है। यहाँ पे बच्चियां हैं जो वो लोग भी संस्कारशाला में आई हुई हैं। क्या कहना चाहोगी, किस तरह की क्या सीख यहाँ पे मिलती है, आती हो, पढ़ाई करती हो, क्या कुछ सीख मिलता है यहाँ से?
यहाँ पे हम लोग को आने से सीख मिलता है कि यहाँ पे कुछ संस्कार भी सिखाया जाता है और ये भी सिखाया जाता है सुबह उठकर अपने माता पिता का चरण, माता पिता और गुरु का चरण छूकर प्रणाम करना चाहिए और सुबह उठकर नहाना धोना चाहिए, साफ सफाई से रहना चाहिए, अपने से बड़ों को आदर भी करना चाहिए और यहाँ पे कई तरह के भोजन भी बनते हैं बच्चों को खाने के लिए।
आप अपना नाम बता दो।
मेरा नाम रिंकी कुमारी है।
तो यही चीज आपने देखा कि सिवान के बांके बिहारी मंदिर का जो हथौड़ा धाम का जो हथौड़ा का जो बांके बिहारी मंदिर है, किस तरह से वो शिक्षा मिल रही है और यहाँ पे संस्कार भी दिए जा रहे हैं। आपको फिर से एक बार वो दृश्य दिखाएंगे कि अरविंद पांडे किस तरह से देखिए अपना समय निकाल करके और उस व्यस्तम समय में से इन बच्चों के बीच समय दे रहे हैं। हालांकि आज के समय में कोई बिना पैसे का समय नहीं दे सकता, उसे वेतन चाहिए, उसे किसी प्रकार से कहीं से भी आय का स्रोत होना चाहिए, लेकिन बिल्कुल निःशुल्क तरीके से सब कुछ यह छोड़कर और बच्चों के लिए समय दे रहे हैं, उन्हें संस्कार देने का काम कर रहे हैं। तो ऐसे में आने वाले समय में अरविंद पांडे की जो चर्चा है सिर्फ जिले में ही नहीं, बिहार और देश में भी आने वाले समय में होगी। और मैं लोगों से अपील भी करूंगा कि इस तरह से एक एक लोग अरविंद पांडे हो जाएं ताकि बच्चों के बीच संस्कार देने का काम करें।
अच्छा अच्छा शिक्षा मिलता है कि बुरे काम को धीरे धीरे छोड़ देना चाहिए। अगर बुरे काम को आप चाहेंगे कि ये एक साथ ए, एक बार में छोड़ देंगे तो वो बुरा काम नहीं छूटेगा। धीरे धीरे बुरे काम को छोड़ना चाहिए और अच्छा काम को अपना लेना चाहिए।
तो यहाँ पे आपके जो शिक्षक हैं वो कौन हैं, उनके द्वारा क्या कुछ सिखाए जाते हैं?
हमारे शिक्षक है गुरु अरविंद बाबा।
जी।
और उनके द्वारा हम लोग को अच्छी अच्छी शिक्षा मिलती है कि सुबह उठकर नहाना धोना चाहिए, अपने गुरु को और माता पिता को पैर छूना चाहिए और नहा धोआ कर उसके बाद पढ़ना चाहिए, उसके बाद स्कूल जाना चाहिए।
अच्छा अच्छा, तो आप स्कूल जाते हैं?
हाँ।
तो कितने बजे से यहाँ आप आते हैं संस्कारशाला में और स्कूल कितने बजे जाते हैं?
हम लोग यहाँ आठ बजे से आते हैं लोग।
जी, आठ बजे से कितने बजे तक?
आठ बजे से नौ बजे तक।
और स्कूल कब से जाते हैं?
ए, हम लोग हर संडे को यहाँ आते हैं लोग।
हर संडे को आते हैं। तो प्रतिदिन आप स्कूल जाते हैं, संडे छोड़कर संडे को तो यहाँ आते हैं, उस दिन छुट्टी आपकी स्कूल की होती है। स्कूल जाते हैं तो क्या स्कूल में आपको इस तरह की बात बताए जाते हैं, संस्कार के बारे में कुछ बात बताया जाता है?
नहीं, हम लोग को इस स्कूल में बस सिर्फ शिक्षा मिलती है, लेकिन यहाँ आते हैं लोग तो हम लोग को शिक्षा के साथ साथ संस्कार भी मिलती है।
बहुत कुछ सीखने को मिलता है।
बहुत कुछ सीख।
तो आप कभी स्कूल जाते हैं तो अपने शिक्षक को बताते हैं कि इस तरह से मैडम वहाँ पे या सर वहाँ पे शिक्षा के साथ संस्कार दिया जाता है?
हाँ, बताते हैं लोग।
तो क्या कभी उन लोगों ने कुछ कहा?
उन लोगों ने पूछते हैं लोग कि कोई आई को, को मतलब पूछते हैं लोग कि आप जैसे हमको दशहरा आने वाला है तो दशहरा के बारे में पूछते हैं तो हम लोग बताते हैं लोग कि हमारे गांव में जो संस्कार शाला चलता है उसी में हम लोग के आई जो गुरु है वो बताते हैं, तो हम लोग वहाँ बताते हैं लोग इसके बारे में।
माता पिता का पैर छूकर पढ़ने जाना।
कितने दिनों से आप यहाँ पे आ रहे हैं?
हम यहाँ पर एक साल हो गया छः सितंबर को।
एक साल में क्या कुछ आपने सीखा है?
बहुत कुछ सीखे।
क्या कुछ बताइए।
कि अपने से बड़े आदमी को आदर करना, अपने से छोटे आदमी को इज्जत भी करना।
और पढ़ाई भी करते हैं कहीं स्कूल में?
हम पढ़ाई करते हैं।
कहाँ पे?
D A V high school inter college.
DAV high school inter college में पढ़ते हैं, वहाँ पर संस्कार सिखाया जाता है या नहीं?
वहाँ पर संस्कार नहीं सिखाया जाता है, बस शिक्षा।
तो आप लोग जा कर के अपने शिक्षक से बताते हैं कि एक हमारे यहाँ भी कार्यशाला, ये संस्कारशाला चलता है, इसमें शिक्षा के साथ संस्कार भी सिखाए जाते हैं?
हम बताते हैं अपने शिक्षक से।
हम लोग को अच्छा लगता है संस्कार शाला में आने आने से बहुत अच्छा लगता है। इसलिए ये पूरे ऐसा गाँव में होना चाहिए। संस्कार से सबको एक अच्छी शिक्षा अच्छा व्यवहार अच्छा मतलब सब कुछ करने के लिए होता है। जैसे कि बड़ों का इज़्ज़त करना, कोई काम अगर किसी का नहीं हो पा रहा है उसको हेल्प या फिर ऐसा नहीं करना चाहिए, सहयोग करना।
सहयोग कर।
और फिर हमारे स्कूल में जो सर टीचर है उनको भी हम बताते हैं कि ऐसा हमारे गाँव में होता है।
आपको क्या लग रहा है कि और भी गांव या शहरी क्षेत्र में होना चाहिए ताकि बच्चों के बीच शिक्षा तो मिलती है लेकिन संस्कार नहीं मिलते हैं?
और भी शहरों में होना चाहिए क्योंकि बात शहरों में होने से ना और संस्कार के बारे में सब कोई को जानना चाहिए।
तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से हम आपको दिखा रहे थे सिवान के हथौड़ा स्थित श्रीकांत धाम से कि बच्चों को शिक्षा के साथ संस्कार भी दिया जाता है, लेकिन उस संस्कार और शिक्षा देने के बाद देखिए कि बच्चों को श्रीकांत धाम का जो बांके बिहारी मंदिर है उसके सदस्यों के द्वारा यहाँ पर देखिए कि जो उनके बच्चों के लिए खाने की जो व्यवस्था है, पकवान है, वो भी निःशुल्क दिए जा रहे हैं। आप देख सकते हैं हमारे कैमरे की नज़र से कि जो यहाँ पे अरविंद पांडे जी और सारे लोग यहाँ पर बैठ कर बैठे हुए हैं और उन, उनके बीच जो बच्चे हैं, जो बच्चे यहाँ पर संस्कार ले रहे थे, उन बच्चों को यहाँ पर पकवान खिलाए जा रहे हैं। बच्चों को काफ़ी संस्कार, जो संस्कार होना चाहिए उस संस्कारिक तरीके से बच्चे यहाँ पर बैठे हुए हैं। किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं है किसी बच्चे में। आ, सभी कौम के लोग, सभी धर्म के लोग यहाँ पर, कोई जाति यहाँ पे नहीं, सिर्फ यहाँ पर एक ही नाम है, बाल संस्कार शाला। चाहेंगे आप?
हम ये कहना चाहेंगे कि <clears throat> यहाँ जो संस्कार दिया जा रहा है, ये हम लोगों की एक तरह से मंदिर के द्वारा हम लोगों की धारणा बनी कि भाई बच्चों को कैसे हम लोग संस्कार दें जो कि आगे चल कर के इनके बच्चे, इनके परिवार में संस्कार आए, क्योंकि 90 परसेंट जो है बच्चों को संस्कार घर में मिल नहीं रहा है।
जी।
ये हम लोगों का उद्देश्य एक ही है कि भाई इनको कैसे हम लोग संस्कार दें और ज़्यादा से ज़्यादा ये लड़के आएँ यहाँ और यहाँ रह करके ये इनको संस्कार दिया जाए बस।
आपको क्या लग रहा है कि जिस तरह से देखा जा रहा है शहर में बड़े बड़े स्कूल खुल रहे हैं, शिक्षा व्यवसायीकरण हो चुका है, और उसके उसके बावजूद भी शिक्षा के साथ क्या उस स्कूल से बच्चों को संस्कार दिया जाता है?
हाँ जी। हाँ जी। नहीं मिल रहा है, नहीं मिल रहा है उन स्कूलों से ना।
जी, नहीं मिल रहा है। तो ये सोच आखिर अरविंद जी को कहाँ से आई है और क्या इसे अब कहाँ कहाँ से बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए?
सारे स्कूलों को दे, दे, देखते हुए इनको ये दिमाग में आया कि क्यों नहीं हम यहाँ बच्चों को अपने मोहल्ले के, अपने टोले के, अपने गांव के बच्चों को हम इकट्ठा करें और उनको धीरे धीरे संस्कार करें। ये अरविंद की बहुत बड़ी बड़प्पन है कि भाई उन्होंने इस तरह की भावना सोचा और बच्चों को संस्कार दे रहे हैं। आज हम ये समझ में आ रहा है, हमें भी समझ में आ रहा है कि बच्चों को संस्कार वाकई मिल रहा है।
जब इसकी शुरुआत हुई थी तो दो चार पाँच बच्चों से शुरुआत हुई थी, आज पचास साठ अस्सी बच्चे हैं।
हाँ। हाँ जी। हाँ जी।
क्या आपको लग रहा है कि आने वाले समय में एक बड़ा रूप लेगा ये संस्कार शाला?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
क्या क्या कहेंगे?
यहाँ बहुत बड़ा रूप लेगा। ये हम लोगों को अंदाज यही है कि यहाँ जगह नहीं मिलेगा, हालांकि हम लोगों के पास तो जगह की कमी नहीं है, फिर भी हम लोग ये उम्मीद लगाए रखे हैं कि भाई डेली बच्चे बढ़ रहे हैं, कम नहीं हो रहे।
जी। पढ़ाई के बाद, संस्कार के बाद फिर बच्चों को कुछ पकवान या उस तरह कुछ क्या होता है?
हाँ जी, हाँ जी। ये हम लोग विधि बना रखे हैं कि भाई जब बच्चे यहाँ आएँ, संस्कार लें, उसके बाद इनको नाश्ता पानी कराते हैं हम लोग, फिर खाना खिला खाना खिलाने के बाद तब घर जाने देते हैं। वैसे बिना खिलाए हम लोग घर जाने नहीं देते।
और बिल्कुल निःशुल्क।
निःशुल्क, कोई शुल्क नहीं है।
क्या आपको आपको लग रहा है कि इस तरह का कार्यशाला, संस्कारशाला कहीं और भी चल रहा हो ज़िले में या कहीं भी इस तरह से कहीं चर्चा
हमारे नॉलेज में हमारे नॉलेज में नहीं है।
नहीं है?
नहीं।
अपना नाम बता दीजिए।
विंध्याचल पांडे।
और देखिए कि आपको हम दिखा रहे हैं कि बच्चे जो है पकौड़ा बना हुआ है और उसे यहाँ पे वो अपने अंदर ग्रहण कर रहे हैं। तो बहुत सुंदर नज़ारा देखने को मिल रहा है। कभी हम लोग आ, अपने बुजुर्गों से सुना करते थे कि ऋषि मुनि होते थे और इस तरह से आम के बगीचे के ठीक नीचे पढ़ाया करते थे, बच्चों को संस्कार दिया करते थे, शिक्षा दिया करते थे। और ठीक उसी तरह से अरविंद पांडे जी ने सिवान के हथौड़ा स्थित बांके बिहारी मंदिर परिसर के ठीक सामने बाल संस्कार शाला चला करके और बच्चों के बीच शिक्षा के साथ संस्कार देने का भी काम कर रहे हैं। आप सीधे आपको हम आपको दिखा रहे हैं तस्वीरें जो अरविंद पांडे जी आप मंच पे बैठे हुए हैं सामने और उनके ठीक आगे जो बच्चे हैं वो यहाँ पे आ, उनको पकवान खिलाया जा रहा है, पकौड़े खिलाए जा रहे हैं। बहुत बड़ी बात है। आज अगर कोई स्कूल में किसी तरह का फंक्शन होता है तो शिक्षकों के द्वारा बच्चों से पच्चीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये इसके एवज में लिए जाते हैं, लेकिन ये सबसे बड़ी बात है कि सैकड़ों बच्चों के बीच पकौड़े खिलाए जा रहे हैं और बिल्कुल निःशुल्क, पढ़ाई भी निःशुल्क, संस्कार भी निःशुल्क और उसके साथ साथ पकवान भी निःशुल्क। आज के समय में कोई अपने अपने पॉकेट से किसी दूसरे के लिए दो रुपए खर्च करना नहीं चाहता है, लेकिन उन सबके बावजूद अरविंद पांडे ने समय के साथ साथ अपने पॉकेट से दो रुपए खर्च कर और इन बच्चों के बीच लगाने का काम किया। बहुत ही अच्छी पहल है और शायद अब ये बच्चों के बीच इतना सब कुछ करने से उन्हें क्या महसूस होता है, एक बार और हम उनसे बात करेंगे कि आखिरकार उनके जो उन, उनका जो हृदय है अंदर से उनको किस तरह से क्या खुशी मिलती है कि बच्चों को पढ़ाई कराते हैं, संस्कार देते हैं और फिर पकवान भी खिलाते हैं। क्या आपको किस तरह की तसल्ली मिलती है?
देखिए, बच्चों में भगवान का स्वरूप होता है। जब ये लोग खाना प्रारंभ करते हैं तो मैं ऐसा अनुभूति करता हूँ, अनुभव करता हूँ कि ये भगवान साक्षात यहाँ प्रकट होकर स्वयं खा रहे हैं और एक बहुत सा आनंद आता है। और इसलिए यह जो कार्यक्रम है निरंतर चलता रहता है। कभी पूड़ी सब्जी, कभी खीर, कभी पकवान, अलग अलग तरह के, आज ब्रेड पकौड़ा, इस प्रकार ये बच्चे बहुत आनंदित रहते हैं और इनका आनंद देखकर मैं स्वयं आनंदित होता हूँ।
तो आपने देखा कि इन्होंने कहा कि मैं बहुत ही आनंदमयी हो जाता हूँ, मुझे बहुत आनंद मिलता है। ऐसे में बड़े-बड़े जो विद्यालय चलते हैं उन, उसमें विद्यालय चलाने वाले संचालकों और साथ ही साथ शिक्षकों को भी यहाँ बाल संस्कारशाला जो चल रहा है इससे सीख लेनी चाहिए, अरविंद पांडे जी से सीख लेनी चाहिए कि बच्चों को शिक्षा तो दी जा सकती है लेकिन संस्कार देना आज के समय में बहुत ही कठिन कार्य है। कैमरा पर्सन आशीष के साथ चंदन कुमार, ATN LIVE, सिवान।